जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। राष्ट्रपति चुनाव का ऐलान हो चुका है। ऐसे में नेटिजन्स को अब मौका मिल चुका है कि भाई वो भी अपनी तरफ से ज़रा नामों की सिफारिश तेज़ कर दें। तो ऐसे में कई सारे नामों की सिफारिश लोग कर रहे हैं, लेकिन एक नाम जो कि सभी की जुबान पर बार बार आ रहा है वो है केरल के अभी के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद का। इनको लेकर ट्विटर पर काफ़ी सारी बातें हो रही हैं, लोग इनके सपोर्ट में सामने आ रहे हैं और कह रहे हैं कि भाई राष्ट्रपति तो इन्हीं को होना चाहिए, क्योंकि ये देश में सद्भावना के प्रतीक के रूप में सामने आएगा और हो सकता है कि जो अभी माहौल देश में चल रहा है उस माहौल को भी कुछ हद तक कम करने में काफ़ी कुछ मदद करेगा। देश में राष्ट्रपति पद के चुनाव का ऐलान होने के साथ ही ट्विटर पर अगला राष्ट्रपति कौन होगा इसको लेकर कयासों का दौर भी शुरू हो गया है। इस बीच एक नाम जो सबसे ज़्यादा चर्चा में है वह है केरल के राज्यपाल Arif Mohammad Khan का। Arif Mohammad Khan को ट्रेंड करा रहे नेटिजन्स का कहना है कि वही देश के अगले राष्ट्रपति के लिए सबसे उपयुक्त उम्मीदवार हैं। साई किरण गुप्ता नाम के एक यूजर ने केरल के Governor Arif Mohammad Khan को अगले राष्ट्रपति बनने देखने की इच्छा जताते हुए ट्विटर पर लिखा कि भारत के राष्ट्रपति पद के योग्य उम्मीदवार Arif Mohammad Khan हैं, बुद्धिमान हैं, अच्छे वक्ता हैं, अति राष्ट्रवादी हैं, सभी धर्मों का सम्मान करने वाले होने के साथ साथ एक अनुभवी भी हैं। भाई सीधी सी बात है, ये तो सभी को लग ही रहा है। इसी के बाद सुतापर्ण बनर्जी ने भी Arif Mohammad Khan को देश के अगले राष्ट्रपति के रूप में अपनी पसंद बताया है। यूजर ने कहा कि केरल के गवर्नर राजनीति और धर्म को अच्छे से समझते हैं और देश को धर्म से ऊपर ही रखते हैं। राहुल झा नाम के एक और यूजर ने Arif Mohammad Khan के बहाने हिजाब के मुद्दे को उठाया। उन्होंने कहा कि एक बार केरल के राज्यपाल Arif Mohammad Khan ने कहा था कि कुरान में सात बार हिजाब का उल्लेख किया गया है, लेकिन ड्रेस कोड के संदर्भ में कहीं भी नहीं किया गया है। गौतम गाड़ा नाम के यूजर ने कहा कि वो देश के राष्ट्रपति के तौर पर RSS पृष्ठभूमि वाले पूर्वोत्तर या बंगाल की एक आदिवासी महिला या फिर Arif Mohammad Khan को देखना चाहते हैं। हालांकि इस्लामिक कट्टरपंथियों को Arif Mohammad Khan का नाम आगे किया जाना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। पैगंबर मोहम्मद के फैंस नाम के यूजर ने कहा कि ये वो नाम है जिसने चंद सिक्कों की खातिर अपने दीन व ईमान को बेच दिया है। इस शख्स का मजहब इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, ये काफिर और मुर्तद है और इस्लाम में इन जैसे गद्दारों को और मुनाफिकों की कोई भी जगह नहीं है। ठीक इसी तरह से आम आदमी पार्टी के नेता सोमनाथ भारती ने भी सूत्रों के हवाले से दावा किया कि केरल के Governor Arif Mohammad Khan देश के अगले राष्ट्रपति बनाए जाएंगे। आप नेता ने दावा किया कि पीएम मोदी ये कदम दुनिया भर में भारत विरोधी बयानों को जवाब देने के लिए उठा रहे हैं। गौरतलब है कि गुरुवार को देश में अगले राष्ट्रपति चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया गया। इसके लिए 18 जुलाई को वोटिंग होगी और 21 जुलाई को देश को नया राष्ट्रपति मिलेगा। गौरतलब है कि 24 जुलाई 2022 राष्ट्रपति Ram Nath Kovind के कार्यकाल आखिरी दिन है और उसी दिन उनका कार्यकाल समाप्त भी हो जाएगा। Arif Mohammad Khan जो कि अक्सर अपने बयानों के कारण चर्चाओं में बने ही रहते हैं, उनके लिए आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता ने जो बात कही है, देखिए वो चीज़ तो मुझे भी कहीं से सही लग रही है। अभी इस समय पूरी दुनिया में जो माहौल बना हुआ है भारत का, इसको देखते हुए अगर Arif Mohammad Khan को राष्ट्रपति बनाया जाता है तो ये अरब देशों में एक अलग ही संदेश भेजेगा। साथ ही साथ मैत्री के जो संबंध बढ़ाए जाने की बातें चल रही हैं उसको भी एक अच्छा खासा सपोर्ट देने का काम करेगा। आप लोगों का विचार इस बारे में मुझे comment करके ज़रूर बताएं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।